देखिए, अभी तक CONGRESS की तरफ से मेरे पास कोई ऐसा प्रस्ताव नहीं है, बट बात यही है कि अभी मैंने जो सोशल मीडिया पे ट्वीट पढ़ा नवीन जयहिंद जी का, उनका ये कहना था कि अरविंद जी हरियाणा में CONGRESS से गठबंधन चाहते हैं और उससे पहले दिल्ली में भी कोशिशें हुई थी। और ये इस तरफ देखिए इशारा ज़रूर करता है कि दिल्ली में 15 के बाद CONGRESS का गिराफ उठा है, जो वोट हमारे पास था वो खिसका और इसीलिए हम नगर निगम में जो हमें हासिल करना था नहीं कर पाए क्योंकि CONGRESS का वोट वापस गया है। तो स्वाभाविक है जब हमारा वोट घटता है तो CONGRESS के पास जाता है, तो ये दिखाता है कि CONGRESS मजबूत हुई और हम थोड़ा सा कमजोर हुए हैं। अब इसमें इसीलिए कोशिश ये रही कि गठबंधन हो जाए, दोनों मिलकर अब इस स्थिति में लड़ लें, जिसमें मुझे लगता है कि CONGRESS अभी भी आकलन कर रही है, बातचीत कर रही है, तो ये फैसला उनको करना है, तो उसी पे सब चीज़ें आधार करती हैं। बिल्कुल।
आपके CONGRESS में जाने का जो सवाल है उसको आप टाल रही हैं।
देखिए, मैं 20 साल मैंने अपने हिंदुस्तान की राजनीति में 20-25 साल दिए, जिसमें से 20 साल CONGRESS में रही और मैंने जब CONGRESS को छोड़ा उस समय भाजपा 32 पे पहुँच चुकी थी, CONGRESS 8 पर थी, aamaadmiparty 28 पर थी। जब मुकाबला दिल्ली में CONGRESS और भाजपा के बीच में रहा तब भी आप देखिए लोगों ने भाजपा को दिल्ली में सरकार बनाने से 15 साल रोके रखा। अब भी लोग विकल्प तलाश कर रहे थे कि भाजपा को रोकना है, तो arvindkejiwal एक विकल्प बनकर आए जिसको मैंने भी साथ हम लोगों ने दिया और दिल्ली में भाजपा को रोकने में हम कामयाब हुए। अब बात देश की है, तो मैं देश में देख रही हूँ कि CONGRESS ने मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ के बाद जीतने के बाद बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। rahulgandhi जी भी एक नेता के तौर पर आपने देखा चेन्नई में जिस तरह से महिलाओं से, छात्राओं से बात कर रहे हैं, एक अच्छा उनका कैंपेन और जिस तरह से मुद्दों को वो उठा रहे हैं, चाहे वो बेरोजगारी हो, आतंकवाद के मुद्दे हो, राफेल से जुड़ा हुआ भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, तो उसमें काफी जो है वो सक्रिय जिस तरह से दिख रहे हैं, तो स्वाभाविक है मुझे लग रहा है CONGRESS एक अच्छा प्रदर्शन आने वाले चुनावों में कर सकती है और उसे ताकत देने के लिए मुझे लगता है कि अब हम लोगों को आगे आना चाहिए।
आप CONGRESS में शामिल हो रही हैं कि नहीं?
देखिए, CONGRESS फैसला करेगी, अगर मुझे उनके घर आना है या आपके घर भी जाना ही, फैसला आप करेंगे कि मैं आप मुझे स्वीकार करेंगे नहीं। बिन बुलाए मेहमान का तो कहीं भी स्वागत नहीं होता। ये बात
अगर प्रस्ताव आता है CONGRESS की तरफ से तो क्या alka lamba जाएँगे?
मेरे लिए ये बहुत बड़ी, अपने लिए मैं कहूँगी मेरे लिए एक सम्मान की बात होगी, क्योंकि मैंने 20 साल CONGRESS में दिए हैं। आज भी अंदर से पूरी तरह गांधीवादी विचारधारा से मैं संबंध रखती हूँ और पूरी तरह भाजपा की विचारधारा के खिलाफ मेरा पिछले, पिछले 25 साल का संघर्ष रहा है। मुझे खुशी मिलेगी कि मैं भाजपा को रोकने के लिए अगर एक ताकत बनकर काम कर सकूँगी तो।
आपकी और अरविंद जी की भाई कई बार ये चर्चा है कि आपसे उनकी नाराजगी चल रही है, उनकी आपसे नाराजगी चल रही है, इस पर क्या कहना है? क्योंकि कई बार हमने कोशिश की।
देखिए, अरविंद जी के साथ मेरी कोई भी या पार्टी के साथ व्यक्तिगत कहीं भी कोई भी लड़ाई नहीं है। हाँ ठीक है, 21 दिसंबर के बाद दिल्ली विधानसभा में राजीव जी के भारत रत्न को वापस लेने के प्रस्ताव से मेरी पार्टी में manishsisodia जी हों, arvindkejiwal जी हों या गोपाल राय जी, तीन बड़े नेता हैं, तीनों से किसी तरह की कोई भी मुलाकात या बात आज तक नहीं है।